हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन का टूर कराने वाली हूँ आपको। तो चलिए ले चलती हूँ मैं अपने किचन में। अभी मैंने ये नई किचन बनवाई है और आप देख के बताना कि आपको ये कैसी लगी। कमेंट में ज़रूर मुझे बताना कि आपको ये किचन कैसी लगी। मुझे तो बहुत अच्छी लगी है। और अगर आपको इस किचन का प्राइस वगैरह जानना हो या इसका माइका का कलर जानना हो तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगी कि इसका कौन सा कलर है जिससे आप भी इसको बनवा सकें, सेम ऐसी किचन बनवा सकें अगर आपको ये पसंद आ रही है तो। तो चलिए इसका शुरू करते हैं टूर करना कि ये कैसा है। तो सबसे पहले मैं आपको इस साइड से स्टार्ट करती हूँ कि यहाँ पे कि कैसा है। सबसे पहले तो ये मेरी जो किचन है, ये इसमें यहाँ पे मैंने आटे के ड्रम को रखने के लिए ये ट्रॉली बनवाई है। तो इससे क्या फ़ायदा होता है कि इसमें आराम से हम आटे का ड्रम रख सकते हैं। और सेकंड इसके बाद जो है वो बॉटल पुल आउट है। बॉटल पुल आउट के बाद फिर यहाँ पे ये कॉर्नर आ जाता है। तो कॉर्नर में आप मैजिक कॉर्नर भी बनवा सकते हैं, लेकिन मैंने मैजिक कॉर्नर नहीं बनवाया है, मैंने सिंपल ही बनवाया है। मुझे ज़्यादा यूज़फुल यही लगता है। इसमें आप बड़े बर्तन भी रख सकते हैं क्योंकि मैंने इसको पूरा नहीं बनवाया है, हाफ बनवाया है। हाफ में आप पूरे बड़े ड्रम वगैरह रख सकते हैं। और फिर यहाँ पे ये इस तरह से तीन ड्रॉर्स हैं, जो कि सबसे नीचे वाला थोड़ा बड़ा है, फिर उससे थोड़ा छोटा है और ऊपर वाला सबसे छोटा है, जो कि कटलरी के लिए मैंने बनवाया है। ये बिल्कुल जस्ट गैस स्टोव के साथ नीचे ही है, जो कटलरी हम यूज़ करते हैं उस चीज़ उसके लिए है ये। और नीचे फिर यहाँ पे हम रख सकते हैं कुछ भी अपने सॉसर्स, कप्स वगैरह, कटोरीज वगैरह, तो वो हम रख सकते हैं। नीचे यहाँ पे पतीले वगैरह रख सकते हैं। तो इसी आइडिया से मैंने यहाँ पे ये बनवाया है और इसी के साथ में सेम बिल्कुल यही साइज़ इसके साथ वाले का है। तो ये भी मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ कि इस तरह से इसमें क्या होता है कि आप कुछ भी चीज़ अपनी जो किचन से रिलेटेड है ना वो आप रख सकते हो, जो कि आपको खाना बनाने के लिए यूज़ में आने वाली हैं वो चीज़ें। और यहाँ पे गैस सिलेंडर का है। तो फ्रेंड्स मैंने इस हिसाब से बनवाया है कि जहाँ पे आपका सिंक आएगा, सिंक एरिया आएगा, वहाँ पे आपके सिंक एरिया के बर्तन ही होने चाहिए ताकि आप इजीली उसको एक्सेस कर सकें। और जहाँ पे आपको खाना बनाना है तो वहाँ पे खाना बनाने वाले बर्तन या जो भी चीज़ है मसाले वगैरह का वो रखने का होना चाहिए। तो यहाँ पे मेरा सिंक है, तो सिंक की वजह से मैंने यहाँ पे ये दो बड़े ड्रॉर्स बनवाए हैं, छोटे ना बनवा के, जिससे यहाँ पे बड़े-बड़े बर्तन आप आराम से मतलब जैसे वॉश किए और तुरंत यहाँ रख दिए, तो इजी हो जाता है हम लोगों के लिए किचन में काम करना। तो इस हिसाब से मैंने ये बनवाया है।
कि जहाँ पे आपका सिंक एरिया है उसी के अकॉर्डिंगली आप अपने किचन को डिज़ाइन कीजिए। तो यहाँ पे ये सिंक के नीचे मैंने इस तरह से हाफ वो लगवा दिया है कि जैसे अगर कभी सिंक लीक भी होता है तो फुल में क्या होता है वो ख़राब होने का डर रहता है, और इस तरह से हाफ हम करवा देते हैं तो सिंक एरिया में कोई चीज़ ख़राब नहीं होती और थोड़ी सी जो यूटिलाइज भी हो जाती है कुछ एरिया का। तो वो इसको मैंने ध्यान में रखते हुए इस तरह से बनवाया है। ये मेरा 360 व्यू है नीचे के जो भी मैंने बनवाया है ड्रॉर्स वगैरह उसका, और ये ऊपर का है। यहाँ पे विंडो है, विंडो के बाद हम मेरी किचन स्टार्ट हो जाती है ऊपर से। तो ऊपर इस तरह से ये बंद है, एक ड्रॉर, एक मतलब कपबोर्ड का जो एरिया है ये छोटा वाला एरिया है जिसे में बॉटल्स वगैरह हम रख सकते हैं। और नीचे से मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा एरिया बनवाया है जिससे कि हम यहाँ पे बॉटल्स या बड़े आइटम ट्रे वगैरह रख सकते हैं। और ऊपर थोड़ा छोटा है जो छोटे रख सकते हैं। इसको बीच में ना लगवा के थोड़ा सा ऊपर करके बनवाया है मैंने, जिससे कि बड़े बर्तन बड़ी ट्रेज वगैरह यूज़ हो सके। और ये है क्रॉकरी यूनिट। तो क्रॉकरी यूनिट भी बहुत प्यारी लग रही है मुझे कि इसमें मैंने इस तरह से दो स्लैब्स डलवाए हैं जिससे कि क्रॉकरी यूनिट आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। आप जो भी आप आइटम्स, अभी मैंने तो खैर इसमें अभी कुछ रखा नहीं है क्योंकि ये अभी अभी बना है, जस्ट बना है। तो जब मैं इसका पूरा बन के इसमें मैं शिफ्ट हो जाऊंगी तब इसमें मैं आ, आ कर के इसमें पूरा आपको टूर दूंगी, जो कि मैं जैसे भी इसमें एडजस्ट करूँगी चीज़ों को उस हिसाब से मैं आपको टूर दूंगी। अभी अगर आपको चाहिए होगा वो टूर तो मुझे कमेंट में लिखना, मैं ज़रूर वो भी आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी। तो यहाँ पे है हमारे गीज़र का पॉइंट, तो गीज़र के लिए बनवाया। और अब ये यहाँ पे एक्सेस करने के लिए है जो कि है आ, जो भी आपके मसाले के डब्बे वगैरह होते हैं आप वो रख सकते हैं इसमें ना सारे। तो वो चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने ये यहाँ पे बनवाया है क्योंकि ये गैस और गैस के बिल्कुल साथ में ही है, तो यहाँ से हम इजीली एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरा आ जाएगा एक्वागार्ड। तो ये पूरी किचन का टूर है जो कि मैंने आपको दे दिया। अभी तो ये पूरा किचन खाली है तो मैंने अभी खाली का ही दे दिया है, और जब मैं इसमें पूरा एडजस्ट कर लूँगी सामान तो फिर मैं आपको उसके बारे में भी आपको टूर दे दूँगी। अभी ये मेरा इस तरह का किचन है। अगर आपको ये किचन पसंद आया है, आपको अच्छी लग रही है तो आप मुझे ज़रूर बताना। इसके बारे में कुछ भी पूछना हो तो मैं ज़रूर आपको आंसर करूँगी। इसमें मैंने प्रोफाइल हैंडल बनवाए हैं क्योंकि आजकल प्रोफाइल हैंडल ही यूज़ में आ रहे हैं ज़्यादातर। तो अगर आपको ये किचन अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। मैं फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप के साथ।